Welcome to the channel Gyapanacademy। और आज जो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय था उसी का सेकंड पार्ट लेकर के आए हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें हम लोग जानेंगे कि नेपोलियन बोनापार्ट आखिर ये है है कौन, और इसमें एक चीज़ और जाने कि ये कौन कौन सा काम किया। ठीक है, ये एक ऐसा शासक था जो कब इसके डिक्शनरी में हार नाम की चीज़ नहीं थी, इसके बारे में हम जानेंगे। इससे पहले वीडियो में हम बताए थे कि फ्रांस की क्रांति क्या होता है, और फ्रांस की क्रांति हुआ था वन सेवन, यहाँ लिखते हैं वन सेवन एट नाइन। याद करने का तरीका समझ लीजिए, वन के बाद सेवन एट नाइन, इस समय फ्रांस की क्रांति हुई थी। और फ्रांस की क्रांति होने के बाद से जब वहाँ से लुई सोलहवां हट गया, वहाँ के लोगों ने उसे गिलोटीन पर चढ़ा करके फांसी दे दिया। वो फ्रांस की क्रांति के चार साल बाद, यानी कि आप देख सकते हैं कि नवासी के बाद नब्बे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, यानी कि सत्रह सौ तिरानवे में उसको फांसी दी गई। और कुछ दिन के बाद से उसकी वाइफ को भी फांसी दे दिया गया, क्योंकि जिस तरह लुई सोलहवां निरंकुश राजा था, उसकी पत्नी भी देखा जाए तो एक तरह से बहुत ही निरंकुश थी, वो भी बहुत ही अत्याचारी थी। अगर एक तरह से हम लोग मूवी में बोलते हैं ना कि ये एक विलेन है, गुंडा है, तो समझिए कि एक प्रकार का उसको हम लोग गुंडी कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति होने के बाद से वहाँ का विधि व्यवस्था पूरा खलबला गया। आखिरकार फ्रांस को चलाने के लिए, ऐसे तो फ्रांस जो देश है इसको चलाने सुचारू रूप से सही पूर्वक शांतिपूर्वक चलाने के लिए एक कोई प्रधान की ज़रूरत थी, और वहाँ कोई प्रधान था नहीं। डायरेक्टरी का शासन था, उसके बाद ऐसे ही चल रहा था, फिर कोई आ रहा था, कुछ दिन संभाल रहा था, पूरा का पूरा विधि व्यवस्था उसका खलबड़ा गया था। ठीक है, उसके बाद से जब ये सब कुछ चल रहा था तो इसमें मेन रोल एक नेपोलियन बोनापार्ट, इसका नाम उजागर हो रहा था। कहा जाता है कि हर लड़ाई में एक कोई फेमस हीरो होता है, तो ये जो फ्रांस की क्रांति चल रही थी इसमें सबसे बड़ा जो फेमस हीरो निकल रहा था वो था नेपोलियन बोनापार्ट। Napoleon Bonaparte की ज़िंदगी में हार नाम का शब्द नहीं था, वो हमेशा लड़ाइयों को जीता है और लड़ाइयों को जीतने का कारण भी था। ठीक है, वो प्लानिंग के साथ लड़ाई करता था। और वो उसका एक बात, बहुत ही बड़ा बात कहना है, वो बोलता था कि अगर युद्ध में जो लड़ने वाला जो भी सैनिक है, अगर उसका मालिक माइंडली काफ़ी स्ट्रांग है तो समझिए कि उसके जितने भी सैनिक होंगे वो एकदम मजबूती से लड़ेंगे। उसका एक कहना था कि अगर सौ शेरों के झुंड जो भी होता है उसका मालिक अगर कुत्ते को बना दिया जाए तो सौ शेर जो होंगे कुत्ते की मौत मरेंगे, लेकिन अगर सौ कुत्ते का मालिक को अगर एक शेर बना दिया जाए, ठीक है, तो वो जितने भी कुत्ते हैं शेर की तरह लड़ेंगे। यानी कि उनका स्टेटमेंट यही था और वो यही सोच करके, ठीक है, और हर लड़ाई में जीत हासिल करता था। तो यहाँ देखते हैं कि जब युद्ध हुआ, फ्रांस की क्रांति हुई, तो नेपोलियन बोनापार्ट मतलब ये पूरा का पूरा विधि व्यवस्था खड़बड़ हो चुका था। उसको सुधारने के लिए सबसे पहले जो डायरेक्टरी का शासन था उसको सत्रह सौ निन्यानवे में उसको समाप्त करके और खुद सत्ता पर काबिज हो गया।
सत्ता पर काबिज होने के बाद से, यानी 1799 डेट याद रखिएगा, उसके बाद से 1804 में वो फ्रांस का सम्राट बन गया। जब 1804 में फ्रांस का सम्राट बना तो जो पोप लोग हैं, पोप लोग का मतलब जो पादरी लोग, आप लोग देखे होंगे क्रिश्चियन में फादर लोग होते हैं जो प्लस का माला पहने होते हैं, ठीक है। तो जो वो मुकुट ला करके और उनको मतलब कि वो क्या बोलते हैं उसके उनके सर पे रख रहे थे। तो उन्होंने कहा कि हम आपके हाथों से मुकुट नहीं पहने हैं, यह मुकुट रणभूमि में गिरा हुआ था और इसे हमने अपने तलवारों से उठाया है। इसका मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि यह हम कोई विरासती राजा नहीं है कि मेरे दादा परदादा जो भी हैं वो राजा थे तो मेरे हम भी राजा हुए हैं और आप हमें पहनाएंगे। यह हम लड़ करके जीते हैं। अगर हम इस युद्ध में हार गए होते और ये लड़ाई हम अगर हार जाते तो आप मुझे इतने सम्मानित रूप से कभी मुकुट नहीं पहनाए पहनाते। इसीलिए उनके हाथों से ले करके और खुद मुकुट वो पहन लिया। अब एक बात बताइए, इससे पोप को काफ़ी मतलब कि वो जो पादरी थे उनको काफ़ी दुख लगा, ठीक है, कि ये बहुत ही घमंडी हो चुका है, ठीक है। और एक बार और अभी अभी फ्रांस जो कि राजतंत्र से मुक्त हुआ था, ठीक है, एक बार फिर वो राजा के अधीन आ गया, फिर एक बार राजतंत्र आ गया वहाँ। जिस जैसे कि फ्रांस गणतंत्र रहना चाहता था, एक बार फिर नेपोलियन बोनापार्ट आकर के फिर राजतंत्र कायम कर दिया। लेकिन राजतंत्र कायम करने के बाद वो उन राजाओं की तरह नहीं था जो निरंकुश थे, इन्होंने कुछ अच्छे अच्छे काम भी किए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आने सबसे पहले नेपोलियन बोनापार्ट यहाँ लिखे हैं 1799 में इन्होंने डायरेक्टरी के शासन को समाप्त कर दिया। 1804 में इन्होंने फ्रांस का ये सम्राट बन गए और बनने के बाद से 1804 में नेपोलियन संहिता लागू किया। इसे हम लोग नागरिक संहिता भी कहते हैं। 1804 में नेपोलियन संहिता लागू हुआ है, ये आप लोग डेट याद रखिएगा, यानी कि 1899 के बाद 1804 और फिर 1800 जब ये राजा बना उसी समय अपना संहिता दिया था, ठीक है, जिसे नेपोलियन संहिता कहते हैं या फिर हम लोग कह सकते हैं इसे नागरिक संहिता। इसमें लोगों के बारे में कुछ अच्छे अच्छे विचार दिए कि लोगों को कैसे रहना चाहिए, इस राज्य को चलाने के लिए क्या क्या अच्छे नियम हैं, ठीक है, वो चीज़ इसके बारे में डिटेल्स दिया गया है। अब नेपोलियन बोनापार्ट जब राजा बना तो फ्रांस को अच्छा से चलाने के लिए बहुत सारे काम किए, ठीक है, और वो राष्ट्रवाद को हमेशा उत्पन्न रखना चाहता था कि राष्ट्रवाद हमेशा रहे, लोगों के दिमाग में हमेशा ये थिंकिंग चले, ठीक है, कि नहीं कोई हमारे ऊपर कभी राज नहीं करे, जैसे ही राज करे एकाएक सब कोई एकजुट हो और फिर से राजा को घुमा करके और लात मार के भगा दें, ठीक है, ये दिमाग में वो चाहता कि हमेशा राष्ट्रवाद बना रहा है। उन्होंने देखो क्या क्या नेपोलियन बोनापार्ट ने काम किया।
नेपोलियन द्वारा किया गया कार्य, जन्म पर आधारित विशेष अधिकार समाप्त। सबसे पहले उन्होंने किया क्या कि जन्म पर, विरासती समझ लीजिए, जन्म पर अधिकार मिलता है। राजा का बेटा है तो कितना भी निकम्मा घटिया क्यों ना हो, वो राजा ही बनेगा। राजा के मरने के बाद वो राजा ही बनेगा। सबसे पहले नेपोलियन बोनापार्ट आए तो सबसे पहले इस नियम को ही हटा दिए कि नहीं, जो इस लायक होगा वही राजा बनेगा। फिर नेक्स्ट उन्होंने क्या किया, कानून के समक्ष बराबरी और संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित, यानी कि कानून के समक्ष बराबरी। उन्होंने कहा कि कानून सबके लिए बराबर है, यहाँ किसी प्रकार का भाईचारा वगैरह नहीं चलेगा। अगर एक अमीर लड़का अगर वो गलती करे और गरीब भी वही गलती करे तो दोनों को बराबर सजा मिलेगी। तो उन्होंने यही काम किया, कानून के समक्ष सबको बराबरी कर दिया। और उसके बाद से संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित, और उन्होंने कहा कि अगर आपका संपत्ति है तो ये आपका ही रहेगा, इसमें किसी प्रकार का राज्य के तरफ से हस्तक्षेप नहीं रहेगा, यानी कोई इसमें रुकावट नहीं डाले कि ये संपत्ति हमको दे दो और हमारे अंदर रह के तुम काम करो, ऐसा कुछ नहीं। अगर संपत्ति आपका है तो उसमें उपजा हुआ हर वो अनाज आपका ही होगा, आप अपने संपत्ति के स्वयं मालिक हैं। उसके बाद से सामंती व्यवस्था समाप्त। यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट है, सामंती व्यवस्था आखिर होता क्या है। देखिए सामंती व्यवस्था, पहले जो ये सामंत लोग थे ये रईस लोग हैं, जो फ्रांस का राष्ट्रवाद में ये रईस लोग ये भी लोग थे। तो ये लोग रहते थे बड़े बड़े हवेली में, शहरों में रहते थे। और ये शहर में रहने के बाद इन लोगों का जो ज़मीन होता था, बहुत बड़े ज़मींदार कहे जाते थे सामंती लोग। तो जो गांव में ज़मीन था उसमें वो एक किसान को दे देते थे और जो किसान होते थे वो मजदूरों से काम करवाते थे। और ये बड़े बड़े हवेलियों में रहते थे शहरों में। तो ये शहर के हवेलियों के मालिक थे और दूसरा कि गांव के जो भी ज़मीन थे उसके भी ये मतलब समझिए तो मालिक थे। और वहाँ से किसान मजदूरों से काम करवाता था और जो भी संपत्ति होता था, पैसा होता था, वो सामंत लोगों के पास आ जाता था। ठीक है, तो सामंती व्यवस्था को ख़त्म कर दिया गया। ये बोला गया कि सामंती व्यवस्था हटा दिया जाए, जो मेहनत जितना करेगा उसके हिसाब से उसको मजदूरी मिलेगी और उस मजदूरी पर उस गरीब का ही अधिकार होगा। इस हिसाब से ये बहुत अच्छा हुआ। किसानों को जागीरदारी शुल्कों से मुक्त, ठीक है, यहाँ पे किसानों को भूदासत्व भी है और किसान क्या बोलते हैं इसको, जागीरदारी शुल्क से मुल्क मुक्त कर दिया गया। देखिए ये क्या हुआ है, सबसे पहले होता क्या था कि जो भी किसान लोग थे और किसान लोग जो मेहनत कराते थे तो उनको पैसा कम मिलता था, वो सारा पैसा सामंतों के पास चला जाता था। ठीक है, और अगर पैसा, खेती कभी-कभी होता क्या है कि मौसम प्रकृति का मार कोई नहीं जानता है किस तरह का प्रकृति हम पर प्रभाव डालेगी। कभी ज़्यादा बारिश हो जाए या फिर कभी ज़्यादा धूप हो जाए तो कुछ नहीं हो पाता है खेतों में। जैसे खेती करने वाले लोग जो होते हैं बहुत परेशान हो जाते हैं, पानी नहीं होता है फिर भी परेशान, और कभी-कभी पानी हो जाता है ज़्यादा फिर भी परेशान, तो उनको फसलों में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ठीक है, तो सामंत लोग इस बात को नहीं समझते थे, उन लोगों से वो उतना ही पैसा लेते थे, उतना ही टैक्स भी वो लोग लेते थे। ठीक है, तो इन्होंने क्या किसानों की जागीरदारी शुल्क को शुल्क से मुक्ति दे दिया कि किसी प्रकार का ज़्यादा अब शुल्क मतलब लगेगा ही नहीं।
यातायात और संचार में सुधार, और आने जाने में जो भी कठिनाइयाँ होती थी यातायात के रास्ते में और संचार, जो लोग हम एक यहाँ से एक दूसरे से दूसरे जगह जा रहे हैं एक जगह से, इस सब में उन्होंने क्या किया, नेपोलियन बोनापार्ट सुधार किया। एक समान और सबके लिए एक समान कानून बनाया। ये कानून सबके लिए बराबर है, किसी के लिए भाई भतीजा वाला रूल नहीं है, ठीक है। ये नहीं कि सामंती, सामंती का मतलब रुपए पैसे वाले लोग, और रुपए पैसे वाले लोग देखिए थे बहुत कम, ये जनसंख्या में बहुत कम थे। देखिए मजदूर वर्ग ज़्यादा थे, लेकिन बस पैसा में ये लोग ज़्यादा थे, और सारे सामंत एक दूसरे से रिलेशन बना के थे। जैसे इनके यहाँ मतलब मान लीजिए कि कोई लड़की है तो एक दूसरे से संबंध बनाए, उनके अपने कोई लड़की ब्याह रखा था, कोई लड़का ब्याह रखा था, ऐसा कंडीशन था, एक दूसरे से संबंधी के रूप में थे, ठीक है। और मापतौल भी समान था, वहाँ पे समान कानून और समान मापतौल की पद्धति भी थी, ठीक है, कि एक ही बटखारा होगा, जिससे कि मतलब एक किलो का है तो उसमें एक हज़ार ग्राम होता है तो सबका एक ही हज़ार ग्राम का होगा। ये नहीं कि किसी का आठ सौ ग्राम का हो जाए, किसी का नौ सौ ग्राम का हो जाए, समान मापतौल की पद्धति थी। क्रांतिकारियों को सम्मान, यहाँ देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट था। जो क्रांतिकारियों को, जितने क्रांतिकारी लोग थे और वहाँ पे जितने राष्ट्रवादी लोग थे जो काफ़ी ज़्यादा मतलब क्रांति के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा योगदान दिया है, ठीक है, वो उनको सम्मानित किया गया। नेपोलियन बुला बुला के उनको सम्मानित कर रहा था। वो सम्मानित आखिर क्यों कर रहा था? ताकि दूसरे लोग देखें, ठीक है, तो उनके अंदर भी राष्ट्रवाद की भावना हो कि अरे यार ये अपने देश के लिए, अपने राष्ट्र के लिए अगर इतना कुछ कर रहा है, ठीक है, तो हम भी अपने देश के लिए कुछ करेंगे ताकि हमको भी सम्मानित किया जाएगा। तो ये राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न करने के लिए नेपोलियन बोनापार्ट ने क्या किया, मतलब कि क्रांतिकारियों को सम्मानित किया था। तो ये नेपोलियन द्वारा किया गया कार्य है। नेपोलियन तो वैसे बहुत सारा कार्य किया, ठीक है, और इस कार्य करने के पीछे इसका कोई लालच छिपा हुआ नहीं था, लेकिन ऐसा लोगों का मानना है और कहीं-कहीं इतिहास में ये भी दर्शा दिया गया है कि नेपोलियन भी बाद में निरंकुश हो गया। ऐसे कहा जाता है कि अगर ज़्यादा किसी को धन संपत्ति हो जाए तो धीरे-धीरे बाद में उसको घमंड होने लगता है। लास्ट में इसके साथ भी यही हुआ। वो हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि आखिर नेपोलियन बोनापार्ट ऐसा नहीं है कि हमेशा रहा, नेपोलियन बोनापार्ट भी हारा है, आखिर ये क्यों हारा है ये हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।